खोए हुए शिखर की यात्रा रहस्यमई परवत दो हजार चौबीस की सर्दियों में, युवा परवतारोही अर्जुन राठोर को हिमाले की उचायों में एक गुप्त शिखर के बारे में पता चलता है. इस शिखर को अद्रिश्य शिखर कहा जाता है, जो मान्चित्रों में नहीं मिलता और अब तक किसी ने इसे नहीं देखा. किंदंतियों के अनुसार इस परवत पर एक प्राचीन सभ्यता का रहसे छिपा हुआ है, जिसने कभी हिमाले की उचायों में अपना राज स्थापित किया था. अर्जुन, एक साहसी और जिग्यासु अनवेशक, इस शिखर को ढूंडने और इसके रहसियों को उजागर करने की ठान लेता है. वह अपनी पुरानी दोस्त, आलिया और एक अनुभवी गाइट, ताशी के साथ इस रोमान्चक यात्रा पर निकलता है. बर्फीले रास्ते, इस साहसे क्यात्रा की शुरुआत होती है कठोर मौसम और बर्फ से धके पहाणों से. रास्ते में उन्हें खतरनाक हिम्स खलन, गहरे खड़, और जानलेवा ठंड का सामना करना पढ़ता है. हर कदम पर, अरजुन और उसकी टीम के सामने प्रकृती की चुनोतिया होती है, लेकिन उनका संकल्प अडिग रहता है. शिखर की ओर, जैसे जैसे वे अद्रिश्य शिखर के करीब पहुँचते हैं, उन्हें कई रहस्यमई संकेत और पुराने मंदिरों के अफशेश दिखाई देते हैं, ये संकेत किसी प्राचीन सभ्यता के अस्तित्व की ओर इशारा करते हैं, जो इस शिखर के आसपास कभी फली फूली थी, आखिरकार, टीम एक प्राचीन गुफा तक पहुँचती है, जिसमें शिखर से जुड़े रहस्यों का समाधान चुपा हुआ है, ये गुफा पहलियों और जटल सनरचनाओं से भरी होती है, जिन्हें सुलजाकर ही वे शिखर तक पहुँच सकते हैं, प्राचीन ग्यान, विग्यान और उस सभ्यता की अद्वितिय धरोहरे चुपी हुई है, वापसी की चुनोती, खजाने को पाकर टीम को एहसास होता है कि असली चुनोती अब शिखर से सुरक्षित नीचे उतरने की है, इस यात्रा में अर्जुन और उसकी टीम को अपनी और एकता का पूरा इस्तिमाल करना पड़ता है ताकि वे इस खतरनाक शिखर से वापस लोट सके। खोए हुए शिखर की यात्रा एक रोमांचक और प्रेर्नादायक कहानी है, जो पाठकों को हिमाले की गहरायों में छुपे प्राचीन रहेसियों और अपार रोमांच की द